हेलो इब्रिवन वेलकम टो माई यूटूब चैनल मैं हूँ पतिभा और मेरे चैनल कानपूर की चैनल इंड ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए फिर से एक नौरात्री स्पेशल रेस्पी लेके आई हूँ जो कि है आलू बड़ा और ये आलू बड़ा खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और फ्रेंड्स बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं तो चलिए हम इस क्रिस्पी आलू बड़ा की रेस्पी को बनाना स्टार्ट करते हैं बट इससे पहले आपसे एक रिक्विस्ट की अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथी नोटिफिकेशन बेल को भी आउन कर दीजिएगा जिससे की मेरे आने वाले सभी लैटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके फ्रेंड्स क्रिस्पी आलू बड़ा बनाने के लिए मैंने पांच से उबले हुए आलू लिये हैं इन्हें हमने छील लिया हुआ है और आलू अच्छे से ठंडे हो गए हैं जिसे की हाथ से मैस करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी पटैना और आप यहा पर एक छोटा वाला ग्रेटर लेंगे और आलू को अच्छे से घ्रेट कर लेंगी आप चाहें पर हाथ conse के भी यूज में ले सकते हैं तो इसी तरीके से हम सभी आलू ग्रेट कर लेंगे अब मैंने यह आप़ एक इन्च अध्रक कर टुक्डा लिया हुआ है जिसी मैंने च्छे लिया हुआ है और इसे भी आप अच्छे से इसमें अधा चम्मच काले मिर्च का पाउडर और स्वाधा रुषार हम इसमें शेला नमक डालेगे एक चोटी चम्मच मैंने इसमें भुना हुआ जीरा डाला है तो जीरा को हमने भून के इसे हलका सक क्रस्ट करके डाला हुआ जिससे कि इसका फ्लेवर बहुत अच्छे से उभर के आएगा अब यहां पर मैं इसमें आधा नीबू का रस डाल दी हूँ अगर आपके पास फ्रेस्स आमचूर पाउडर है तो आप उसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं एक चमच हम इसमें डालेंगे सिंहाड़े का आटा और एक चमच हम इसमें डालेंगे साबू दाने का जो पाउडर है तो नॉर्मल साबू दाने का पाउडर बना लेना है इससे क्या होगा कि जो बड़े बनेंगे वो बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे और इसे हम अच्छे से म अगर हमें जरूरत होती हैं तो थोड़ा सा हम ही काटा और मिलाएँगे अब हम हाथों को तेल से हली चिकना चिकना कर लेंगे और इसके को बड़े बना लेंगे अब ये बड़े जो हमारे हैं वो फ्राइ करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं तो जिसके लिए मैंने एक कड़ाही में तेल गरम होने के लिए रखा है तेल को अच्छे से गरम होने देंगे जब तेल हमारा अच्छे से गरम हो जाएगा तभी हम इसमें बड़े डालेंगे तो नहीं किया है और जो सिंगाडे का आटा मिक्स किया वह बहुत ही ड्राइ होता है जिससे कि हमारे बड़े क्या है कि वह बिखर सकते हैं इसलिए हमें गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में हाई रखना है जब यह हलका सा क्रंची हो जाएगा एक साइड से अच्छे से सिह जाएगा तो इन्हें हम बहुत ही सावधानी पूर्वक पलट देंगे, तो यह देखें, इसी तरीके से हम सारे वड़ों को बहुत ही सावधानी से पलटेंगे, जिससे कि यह तूटे नहीं, और यहां पर मैंने जितने भी बड़े थे, सबको अच्छे से पलट दिया हुआ है, और बहुत अच्छा कलर आया हुआ है, और दूसरे साइट से भी हम इसे क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक सेख लेंगे, और आप देख सकते हैं, फ्रेंस यह जो बड़े हैं, वो कितन और जब एक साइट से अच्छे से सिक जाएं, तब गैस का फ्ले मेडियम कर दें, और अच्छा सा कलर आने तक भूल लें, और यह हमारे बहुत ही क्रिस्पी बड़े बनकर तयार हैं, तो इन्हें हमें एक प्लेट में निकाल लेंगे, फ्रेंस आप इन बड़ों को अपनी कि ब्रत वाली किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, या आप चाहें तो इन्हें चाय के साथ भी खा सकते हैं, यह आपको बहुत पसंद आएंगे, फ्रेंस आप लोग इस रेस्पी को एक पर जरूर ट्राइ करना, और मुझे उमीद है कि आज की यह रेस्पी आपको बहुत लगी है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, शियर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक यू, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्लवाद, चल्दी मैं आपके सामने फिर से किसी न्यू रेस्पी के साथ प्रस्तुत होंगी, तब तक क लिए बाइ-बाइ, टेक केर